हलो दोस्तों मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे अपने चैनल स्ट्राइज एडिक्शन के दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे खतरनाक जनवर कौन सा है आप सेच रहे होंगे कि यह कैसा सवाल है खतरनाक के काटने से एक साल में दुनिया भर में लाकों लोगों की मौत हो जाती है। आज मैं हमारे वीडियो में आपके लिए ऐसे ही पांच जान लेवा रोगों की जानकारी लेकर आई हूं जो अलग-अलग प्रकार के मच्छरों के काटने से फैलती हैं। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं नमबर पांच पर है मलेरिया एनाफिलिस नाम के मादा मच्छर के काटने से मलेरिया रोक फैलता है इस मच्छर के काटने के बाद इसके किटानों खोन में जाकर अपनी मात्रा बढ़ा लेते हैं जिसके कारण इनसान में एनेमिया के लक्षन दिखने को मिलते हैं साथ ये चक्कर और सांस फुलना भी शुरू हो जाता है जिसके बाद विक्ति को ठंड, गर्मी और पसी नान की क्रियाए एक साथ शुरू हो जाती है यह अवस्ता में कभी-कभी इनसान बेहोशी की हालत में भी जा सकता है इस रोक के बढ़ने का कारण जैसे कि आप सब जानते हैं यह गंदे पानी, कच्रे और बस्तियों की गंदके की वज़े से ज्यादा फैलता है इसलिए किसी भी तरह का बुखार जो आपको बार-बार आता हो तो खून की जाच करवा लेना बहुत ही आवश्यक है एडिस अजिप्टी नाम के मादा मच्चर के काटने से डैंगी रोक फैलता है यह बीमारी में इंसान बहुत ही दर्द और कमजोरी महसूस करता है इस मच्चर के काटने के 4-10 दिन बाद इसके लक्षन दिखना शुरू हो जाते हैं इस रोक के होने पर मरीज को तेज बुखार, सरदर्द, मास पेसी और जोड़ों में दर्द होने लगता है और पूरे सरीर पर फुंसिया हो जाती है डैंगे रोग होने पर मरीज को तुरंथी अस्पताल में भरती होने की सलाह दी जाती है क्योंकि यह रोग खुन में तेजी से संक्रमंटा फैलाता है यह रोग होने पर डॉक्टर आराम और अधिक से अधिक पाने पिने की चला देते हैं नबर तीन पर है चिकन गुनिया एडिस नाम के मच्चर के काटने से चिकन गुनिया रोग फैलता है इस रोग से होने वाले लक्षण ज्यादा तर डैंग्यू से होने वाले लक्षण उसे मिलते जुलते ही इस रोगों में बहुत ही तकलीफ और जोड़ों में तेज दर्द होता है यह बिमारी होने के बाद इसके लक्षण की असर आसाने से नहीं जाती क्यूंकि इस बिमारी से बचने की ना है कोई दवाई बनी है ना है कोई टीका इसलिए इस बिमारी से बचने का बस एक ही कारण बता रहा है कि मच्छर उसे ज़्यादा तर दूर रहने की कोशिश करें नमबर दो पर है यलो फीवर इडिस इजिप्टी आई जाती के मच्छर के काटने से यलो फीवर नाम का रोग होता है यह रोग होने पर मरीज में पील्या की लक्षन दिखाई देते हैं लिवर में खराबी होने के कारण उसकी तवचा और आखो का सफिर हिस्सा पील्या पड़ जाता है यह रोग वाईरस से फैलने के कुछ दिन बाद ही वेक्ति को पता चलता है हाला कि इस रोग से बचने की दवाई और टी का आधी बना हुआ है फिर भी बहुत लोगों की इस रोग से मृत्ती हो जाती है यह रोग ज्यादा तर आफरिका और अमेरिका के बूबागों में अधिक फैलता है नमबर एक पर है जीका वाईरस अंडी जीप की नाम के मच्छर के काटने से जीका वाईरस रोग फैलता है यह वही मच्छरे दोस्तों जो डेंग्यों चिकनगुनिया और पीला बुखर्जे से रोगों को फैलाने के लिए जीका वाईरस को पैचनना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि इसके होने के कोई विशिस लक्षन नहीं है यह रोग मच्छर के काटने के तीन से बारा दिनों के बीच रैसेज सिर्दर्थ और जोड़ों के दर्थ के लक्षन दिखाता है दिखा गया है कि यह रोग मास से नवजज़ शिशू में भी फैलता है और इसके फैलने का दूसरा कारण यौन सबंदों को भी बताया गया है